को एक एक्जामपल देता हूँ बढ़ा सिंपल सा रियल लाइफ जिससे आप सब लोग अराम से रिलेट कर पाओं कितने लोग स्टूडेंट्स है यहाँ पर तो आज से दो-तीन साल पहले एक न्यूज आई थी जो मैंने एक न्यूस पेपर में बढ़ी थी आप में से भी आपके बोर्ट के एक्जाम्स में 98 परसंट चाहिए और स्टागिट के बेस पे उसने आगी कि अपनी सारी प्लाइनिंग कर लिए कि जब मेरे 98 परसंट आएंगे तो मेरा इस कॉलिज में अडिमिशन होगा फिर मैं यह करूँगा फिर मैं वो करूँगा ऐसे सारी प्लाइन यह तो हो गया एक एक्स्ट्रीम एक्जाम पर लेकिन अगर मैं बात करूँ उन स्टूडेंट्स की जो नंबर कम आने की वज़े से डिप्रेशन में चले गए परिशान हो गए जिन्दगी से हार गए जिनका कॉण्फिडेंस जीरो हो गया जिनको कुछ सब़ज नहीं आरा क है हम आगे क्या करें तो ऐसे कितने स्टूडेंट्स होंगे इस टाइम इंडिया में लाखों है करोड़ों हैं बता नहीं कितने हैं जिमकी जिनकी खराभ हो रही यह किस वज़े से एक गलत ट्रैक पे चलने की वज़े से अगर मैं लाइफ का आपको एक्जामपल दू education से related जिसकी मैं बात कर रहा हूँ तो क्या होगा आप imagine करो एक cricket का match चल रहा है आप यहाँ पर बैटिंग कर रहा है आप student हो पीछे कोई wickets नहीं है यह life का game है cricket का game नहीं है cricket से related है मैं आपको एक्जामपल दे रहा हूँ लेकिन यह जिन्दगी है आप यहाँ पर बैटिंग कर रहे हो पीछे कोई wickets नहीं है कोई wicket keeper नहीं है कोई और players नहीं है सामने से life है जिन्दगी है जो एक के बाद एक ball factory चली जा रही है ball आ रही है एक ball आई आपने bat खुमाया वो ball छूट गई पीछे निकल गई पीछे निकल गई अब आप क्या करोगे suicide करोगे एक ball छूट गई समझे ना इस बात को जो मैं बोलने वाला हूँ एक ball छूट गई suicide करोगे आप parents हो आपके बच्चे से एक ball छूट गई क्या काओगे उसको मर जा क्या काओगे उसको कि तू हार गया जिन्दगी से हार गया अब तू कुछ नहीं कर सकता तू किसी काम का नहीं है यह करोगे तो क्या है life life को समझो life वहां तक नहीं है जहां तक आप सोच रहे हो आपकी सोच से परे है जहां तक आपकी सोच नहीं बहुत सकती वो है असली जिन्दगी तो हुआ क्या एक ball छूट गई वो ball क्या थी वो एक opportunity थी जो numbers के रूप में आपके सामने आ रही थी exams के रूप में आपके सामने आ रही थी यह 12th के exams है सामने से जिन्दगी ने एक opportunity फैकी वो निकल गई मैं यह नहीं कह रहा वो opportunity नहीं थी थी माल लिया number आयाते तो ठीक है कुछ अच्छा हो जाता निकल भी गई या फर्क पड़ता है भाई यह गेम ऐसी है जहां पर मैंने आपको कहा ना कोई wickets नहीं है कोई और player नहीं है मतलब कि आप चाहो भी तो इस जिन्दगी के खेल में out नहीं हो सकते तब तक जब तक कि आप मैदान को छोड़ करके भाग नहीं जाते तुमिया की कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती अगर आप पिछ पे डटे रहो लाइफ का सिरव एक काम है वो एक के बाद एक ball फैक्टी चली जाएगी एक ball आई एक्जाम्स की निकल गई कोई बात नहीं एक दूसरी ball आईगी कोई और चीज की आएगी फिर कुछ और आएगी आरे हजारों ball आएगी जिंदगी में ये ball क्या हैं opportunities है कोई छोटी opportunity है कोई बड़ी opportunity है जिसको आप बड़ा समझ रहे हो वो छोटी है और जिसको छोटा समझ रहे हो कई पर वो बड़ी होती है सामने से आई एक ball आई निकल गई क्या फर्क पड़ता है नंबर आ गए तो बड़ी आए नहीं आए तो और बड़ी आए ball मिसो कोई कोई बात नहीं तयार रहो बैठ करके रोना नहीं है साइड में जा करके बैठना नहीं है कि मैं बरबाद हो गया तूसरी ball मिस तूसरी opportunity भी मिस दुनिया की नजर में आप fail हो रहे हो लेगिन आप डटे हो है आपको खेल समझ आ गया है जिन्दगी का आपको समझ आ गया है कि एक event में fail होने की विजए से life में fail नहीं होते है एक event का end life का end नहीं है भाई life के अंदर 1000 लाखो events आने वाले हैं और एक एक करके ball आ रही है तीसरी ball आई bad गुमाया फिर मिस हो गई चौती ball आई bad गुमाया फिर मिस हो गई पाच भी ball आई फिर bad गुमाया फिर मिस हो गई छटी ball आई आगे बढ़े लिया चका एक भी बॉजमन पांच बॉल्स की कसर पूरी सारा खेल पलट जाएगा एक दिन के अंदर अंदर वो एक दिन हमज गए